कहानी शुरू होती है यांगशु शहर के युंगशांग एकेडमी के बारे में बताते हुए कि ये एक बहुत बड़ी एकेडमी है जहां आदमियों को हर प्रकार से ट्रेन किया जाता है ऑफिसर्स बनने के लिए। यहाँ दाखिला लेना छात्राओं का सपना होता है। समय आ चुका था इसके एनुअल एंट्रेंस एग्ज़ाम के रजिस्ट्रेशन का, जो बहुत टफ होता है, जैसे जेई नीट या I K S U P S C. Anyways, इसके लिए कोई भी रजिस्टर कर सकता था, आई I mean mean, कोई भी लड़का रजिस्टर कर सकता था। खैर, अब मिलते हैं हमारी कहानी के पहले डैशिंग हैंडसम स्मार्ट हीरो से, जिसका नाम फैंग चेंगजून होता है। इसका असली नाम सॉन्ग वीलोंग है। इसने पहले go ahead, beautiful reborn flower जैसे ड्रामा में भी काम किया है। फैंग चे जून फैंग जियांग चैन नाम के एक बड़े गवर्नर का बेटा होता है, तो वो शर्मा जी के लड़के की तरह है जिससे हाई एक्सपेक्टेशन है कि वो एग्ज़ाम तो क्लियर कर ही देगा।
अब एक स्टॉल पर दुकानदार फैंग को फैंस बेचने की कोशिश करता है, ये बोलकर कि इसमें खुद गवर्नर जी चांग की लिखावट है। फैंग अपने पिता की राइटिंग जानता था, इसलिए वो बेवकूफ़ तो नहीं बनता, लेकिन जिसने कॉपी किया था उसकी तारीफ़ करता है कि उसमें कुछ स्किल्स तो ज़रूर है। तभी उसकी टक्कर किसी से होती है और हाँ, यही है हमारी फीमेल लीड वेंजी या जू जिंगी। ये मेरी फेवरेट है। इसके सारे drama rebirth for you, the bloom at Ruhi pavilion, love under the full moon, legend of the white snake और सबसे फेवरेट वाला लेजेंड ऑफ यूंगसी, जिसकी एंडिंग पर मुझे रोना ही आ गया था। लगभग सभी देखे हैं मैंने। अगर आपने भी इसका कोई ड्रामा देखा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अभी वेंशी लड़कों की वेशभूषा में है, जो जल्दीबाजी में अपनी किताबें उठाती है और वहाँ से जाने लगती है, लेकिन दुकानदार उसे फ़ैन के नुकसान की भरपाई करने को बोलता है। तो वो कहती है कि ये फैंस उसी ने बनाए हैं, अगली बार आते हुए वो और उनके लिए ले आएगी, और वो वहाँ से चली जाती है। अब मिलते हैं हमारे दूसरे हीरो यू लेजवान से, जो बुक स्टोर में एक बहुत फेमस बुक का सेकंड पार्ट खरीदने आया था। यू ऑलरेडी युंगशंग एकेडमी का स्टूडेंट होता है। तभी वैन वहाँ पर आकर दूसरा पार्ट देने लगती है कि वो फैन के साथ टक्कर के वक्त एक्सचेंज हो जाता है। वैन के पास इतना वक्त तो था नहीं कि वो वापस उसे ढूंढने निकले, तो वो वहीं बैठकर पूरी किताब लिखने लगती है। यू इस सीक्रेट ऑथर की पहचान जानकर खुश था। वहीं बुक स्टोर ओनर उसे इतना तेज होने पर एंट्रेंस एग्ज़ाम देने को बोलता है, पर उन्हें क्या पता जिसे वो प्रिटी स्मार्ट यंग मैन समझ रहे हैं वो तो असल में यंग लेडी है। फैंग के पास से जब वो बुक गिरती है तो लोग बोलने लगते हैं क्या वो भी ऐसी रोमांस वाली नॉवल पढ़ता है।
You Wenji के पास एक फेवर मांगने आता है जिसको वो बिना सुने ही मना कर देती है क्योंकि उसे पता था कि एंट्रेंस एग्ज़ाम नज़दीक है तो वो उसे किसी की जगह एग्ज़ाम देने को ही बोलेगा। वो बोलती है कि उसके कुछ उसूल हैं जिनके तहत वो ऐसा नहीं करेगी। अब जब वैन घर आती है तो पता चलता है कि वो एक बहुत गरीब फैमिली से बिलोंग करती है जिसकी एक बूढ़ी माँ और एक बीमार भाई है। घर को चलाने के लिए वो आदमियों की वेशभूषा धारण करके अलग-अलग कामों से पैसा कमाती है। उनके घर में कुछ लोग उधारी वसूल करने आते हैं। वो आदमी वैन की सुंदरता को देखकर बोलते हैं कि वो सारी उधारी माफ़ कर देंगे अगर वैन उनके साथ चलने को तैयार हो जाएगी। वैन वादा करती है कि सात दिन के अंदर वो सारा पैसा लौटा देगी, नहीं तो वो खुद उनके साथ आ जाएगी। वो आदमी इस बात के लिए मान जाते हैं और तब तक के लिए उसके भाई वैन बिन को अपने साथ ले जाते हैं।
वैंशी के पास कोई और रास्ता नहीं होता और वो बुक स्टोर के मालिक के साथ हैंगशी, जो भी ऑलरेडी वहाँ युंगशंग एकेडमी में पढ़ रहा होता है और वहाँ का बॉस होता है, उसके पास चली जाती है। वो चाहता था कि वैंग उसके लिए एक बच्चे को चीटिंग करवाए। वो उसकी काबिलियत को टेस्ट करते हैं तो वो अपनी समझदारी से सबको चौंका देती है। शेंगजी उसे चेतावनी देता है कि अगर वो पकड़ी गई तो उसकी जिम्मेदार वो खुद होगी। वापस लौटते वक्त यू उसको उसके प्रिंसिपल्स याद दिलाता है और बोलता है ये सब बकवास बातें होती हैं, दुनिया में सबसे बड़ा पैसा होता है। वो ऑफ़र करता है कि वो दोनों मिलकर कई सारा पैसा कमा सकते हैं। वैन बोलती है कि वो मानती है कि उसे पैसों की ज़रूरत है, लेकिन उसके उसूल फालतू नहीं हैं। आगे दो गार्ड्स उन्हें देख लेते हैं तो वो भागने लगती है। भागते हुए वैन फैंग से टकराने वाली होती है कि फैंग उसको कॉलर से पकड़ देता है ताकि वो नीचे ना गिरे, लेकिन वैन उसे एक थप्पड़ मार देती है। फैंग कंफ्यूज हो जाता है कि वैंग किचन में जाकर छिप जाती है। जब गार्ड्स आते हैं तो फैंग बिना हिचकिचाए गार्ड्स को बता देता है कि वो अंदर छिपी है। गार्ड्स अंदर जाते हैं तो वैन एक मेड बनकर खाना पकाने का नाटक करती है और गार्ड्स ये देखकर कि वो तो एक लड़की है वहाँ से निकल जाते हैं। गार्ड्स को चकमा बनाने के बाद जब वैन वापस लौट रही होती है तो उस पर कुछ गुंडे हमला कर देते हैं। तभी एंट्री होती है हमारे तीसरे हीरो ली जिन की, जो उसे बचा देता है और वहाँ से चुपचाप निकल जाता है। एंट्रेंस एग्ज़ाम का दिन आता है। कैंडिडेट के पास ऑप्शन होता है कि वो अपने साथ एक बंदे को लेकर जा सकते थे जो उन्हें टी वगैरह सर्व कर लेगा।
वैन एग्ज़ाम में जाकर आंसर बोलने लगती है, लेकिन बदकिस्मती से गलत इंसान पे। वो फैंग होता है जिसे फैंग समझाने की कोशिश करती है कि उसे पैसों की बहुत ज़रूरत है। अब फैंग डायरेक्ट उसकी कंप्लेन तो नहीं करता, पर एग्ज़ाम से सभी बंदों को निकालने के लिए बोल देता है। अब क्योंकि वो गवर्नर का बेटा था तो उसकी बात मान ली जाती है। वैन जाने से पहले अपने नुकसान की भरपाई के लिए फैंग के कपड़ों में आंसर लिख देती है, जिसकी वजह से उसे आंसर शीट देते वक्त बहुत ह्यूमिलेशन का सामना करना पड़ता है। बुक स्टोर का मालिक वैन को डांट रहा होता है कि वो बोलती है कि सभी को तो बाहर निकाल दिया गया था, अब तो कोई भी चीटिंग नहीं कर पाया होगा। वो कहते हैं यही तो सबसे बुरा हुआ क्योंकि सभी को शेंगजी ने हायर किया हुआ था और उसने उसके प्लान पर पानी फेर डाला। दूसरी तरफ शेंगजी को उसके पिता डांट रहे होते हैं कि उनसे एक भी काम ढंग से नहीं किया गया। वो ऑलरेडी हाई ऑफिसर से वादा कर चुके थे कि उनके बेटों को पास करवा दिया जाएगा।
दूसरी तरफ फैंग के पिता भी उसे समझाते हैं कि उसे अपनी पहचान गोपनीय रखने की कोशिश करनी चाहिए और यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।